नमस्कार दोस्तों मैं विश्टू राय आप सभी का एक बाफ फिर से स्वागत है मेरे चैनल विश्टू ग्यान में आज के वीडियो में मैं आप सभी को केंडिड भी डेस्टिंग पाउडर के बारे में जुड़ी सभी जनकारी देने वाला हूँ तो वीडियो आप फ्लाश तक देखें और अभी चैनल पर नए हैं अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं कियें तो नीचे दिये अगर रेट करके सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली वीडियो आपको मिलती रहें तो चलि के वीडियो शुरू करते हैं एंडिट भी डेस्टिंग पाउडर का इस्तमाल आम तोर पे त्वच्छा के विविन प्रकार के इंफेक्शन के इलाज के लिए किया जाता है यह सूजन खुजली जैसे स्चड़ों को कम करता है या संक्रमर करने वाले माइक्रो और्गिनेजम के विरुद भी काम करता है यह दो कॉंबिनेशन से बना हुआ है बेकलो मेटासोन 0.025% और क्लोटीमाजोर 1% त्वचा में फंगल इंफेक्शन के इलाज में केंडेट भी डैस्टिंग पाउडर का इस्तिमाल किया जाता है इनमें एथलीट फूट, दाद, स्वेट रैस जैसे इंफेक्शन सामिले क्लोटीमाजोर फंगस को मार कर तता इसकी बृद्धी को रोकने में काम करता है जिससे संक्रमन समाप्त होता है तता लाच्छनों से रहत मिलती है बैकलोमेटासोन उन केमिकल को निकलने से रोकता है जो खुजली, लालिमा और सूजन जैसे लच्छनों को पैदा करते हैं इसलिए दवा इन इन्फेक्षन के कारण होने वाले सूजन से रहत दिलाती है बीमारी के लच्छन खत्म होने के बाद भी आपको तब तक इस दवा का इस्तिमाल करना चाहिए जब तक इसको लेने की सलाह दी गई हो अन्यथा लच्छन वापस आ सकते हैं जिस इन्फेक्षन का इलाज आप करवा रहे हैं उसके प्रकार के आधार पे या कई हफ्तों तक इसे आपको यूज करना पड़ सकता है आपकी तुचा पूरी तरह से ठीक होने के बाद भी आपको कभी कभी लच्छन वापस आने से रोकने के लिए इसे इस्तिमाल करना पड़ता है इसका MRP लगबग 108 रुपिया होता है यह केंडिड इसके ओइन्मेंट भी आते हैं और पावडर भी आता है इसके सोब भी आते हैं यह काफी अच्छा पावडर है इंफेक्षन के लिए तो इसे यूज करके आप इंफेक्षन से छुटकारा पा सकते हैं बच्छों से दूर रखें लब यह बाहर यूज के लिए किया जाता है मुह में आक और नाक में यूज नहीं करना चाहिए तो चलिए आज के लिए बस इतना ही केंडिड भी पावडर के बारे में इंफॉर्मेशन आपको पसंद आया तो वीडियो को जारा सेयर करें कि और लोगत के इंफॉमेशन आपको जाता है जन्ने बादे